Everyone welcome to my channel. तो फ्रेंड्स और एक लर्नर ने आप लोगों के साथ कुछ शेयर किया है जो जो कि है मोनिशा सेलिया। तो इनका भी इस बार नेट क्वालिफाई हो चुका है। तो चलिए हम लोग देखते हैं मनीषा ने क्या कहा है। तो फ्रेंड्स हम लोग N T U G C NET and SET exam के लिए प्रिपरेशन करते हैं। हम लोग का सब्जेक्ट है एडुकेशन। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप का नाम है। ये नाम सर्च करके आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। एंड अनअकैडमी पे भी मुझे फॉलो कर लेना। फॉलो करने के लिए कोई कोड चाहिए तो कोड डाल देना अनुकंपा। बहुत सारे फ्री क्लासेस भी आपको मिलेगा उसी कोड से, अनुकंपा कोड से आपका क्लास अनलॉक हो पाएगा, ठीक है। अभी चलिए हम देखते हैं सेलिया ने क्या कहा है।
हेलो मैम, प्रणाम। मेरा नाम मनीषा सेलिया है, मैं उत्तराखंड की रहने वाली हूँ। और मैम, सबसे पहले मैं आपको सॉरी बोलना चाहती हूँ क्योंकि मैं आपके लिए मैं कब से मतलब वीडियो बना नहीं पाई, क्योंकि कुछ मैं, कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स मेरी चल रही थी जिस वजह से मैं ये वीडियो पहले नहीं दे पाई। आज अब तो बहुत दिन हो गए हैं, उसके लिए सॉरी मैम। लेकिन आज मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ क्योंकि सिर्फ़ आपकी वजह से, सिर्फ़ आपसे पढ़ने की वजह से इस बार मैं अपना यूजीसी नेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाई हूँ। और अब मैं आगे और मुझे पूरा यकीन है कि मैं आपकी गाइडेंस में इस बार नेक्स्ट अटेम्प्ट में मैं अपना जे आर एफ भी क्वालिफाई कर पाऊँगी। तो मैम, सबसे पहले मैं आ, सबको बताना चाहूँगी कि किस तरह इससे पहले, क्योंकि ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट था तो पहले भी मैं दे चुकी थी एक बार, तो तब, लेकिन तब ऐसा था ना पेपर में कुछ समझ नहीं आया कि कहाँ से पढ़ें, क्योंकि जब तक यूजीसी नेट का एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम है, हम जानते हैं अगर आपके पास प्रॉपर गाइडेंस नहीं है तो आप इस एग्ज़ाम को क्लियर नहीं कर सकते हैं। लेकिन मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझती हूँ कि मैं आपके संपर्क में आई और आपकी क्लासेस मैंने अनअकैडमी पे देखी हैं। आपके पढ़ाने का तरीका और जो वहाँ पे वीडियो लेक्चर्स हमको मिलते हैं, वहाँ पे जो पीडीएफ्स आप प्रोवाइड करवाते हैं, वो सब बहुत अच्छी क्वालिटी का है। और सबसे बेस्ट बात मैं मैम की बताना चाहूँगी कि मैम इतनी अच्छी तरह समझाती हैं कि आपको कोई भी कॉन्सेप्ट कभी डिफ़िकल्ट नहीं लगता है। और शायद आज आपकी वजह से मैं इतनी बड़ी अचीवमेंट को प्राप्त कर पाई हूँ, तो इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपका। और मैम आपके पढ़ाने का तरीका बहुत औसम है, क्योंकि आपसे एक ही टॉपिक भी हम कितनी बार भी पूछते थे, आप कभी गुस्सा नहीं करते थे। इवन क्लास में आपने मुझे देखा होगा कभी बहुत सारा मैं बोलते भी रहती थी। और मैम सबसे पहले मैं शायद आपको इस बारे में याद हो, मैंने एक बार आ, मार्च या हाँ मार्च के टाइम पे शायद मैंने एक बार आपसे ऐसा कुछ डिस्कशन भी पर्सनल किया था कि मैम ऐसे घर पे शादी वादी की बात चल रही है, इस वजह से टेंशन हो रही है, तो आप मुझे इसके लिए बताएं। शायद आपको याद नहीं होगा, लेकिन तब भी आपने मुझे यही कहा था कि तुम पहले अपने एग्ज़ाम पे फोकस करो, एक बार तुम इनको एग्ज़ाम क्लियर करके दिखा दो, फिर आगे देखना। तो मैम वो वो सब चीज़ें मैम मैं कुछ भी नहीं भूली हूँ। Ma'am thank you so much. आज आपके गाइडेंस में, आपसे पढ़ने की वजह से मैंने एजुकेशन सब्जेक्ट में नेट क्वालिफाई किया है और मुझे पूरी उम्मीद है मैं आने वाले नेक्स्ट अटैम्प्ट में इसमें जे आर एफ भी क्वालिफाई कर लूँगी, सिर्फ आपकी गाइडेंस में। तो thank you so much ma'am, मतलब जितना कहो उतना कम है। आपसे पढ़ के हमारे सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हुए। मुझे लगता है you are one of the best teacher of education subject. Thank you so much ma'am.